दोस्तों गर आपने गुली बुली इविलन और मिश्टर मीट का पार्ट वन और टू अभी तक नहीं देखा है तो पहले आप उसे देख लें नहीं तो ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगी पिछली वीडियो में हमने देखा कि इविलन बाबा और रॉट को बॉटल्स के अंदर बंद करके रख देती है और फिर उद कर नीचे आ जाती है और मिश्टर मीट गुली बुली शौन और टिंकू को लेकर एक पोर्टल के अंदर चला जाता है और इविलन भी उनके पीछे पीछे चली जाती है पोर्टल के अंदर और ये लोग एक नई जगा पहुँच जाते हैं जहां एक लावा का पूल बना होता है वहां मिश्टर मीट उनको एक हेल के बारे में समझाता है और बताता है कि जो इस पूल को पार कर लेगा उसे हम जाने देंगे वरना वो वैसे ही मारा जाएगा और एक मौन्स्टर उस चैलेंज को करके दिखाता है और ये लोग सबसे पहले एक गाउवाले को भेजते हैं ल गुल्ली और शौन मुझे माफ करना बुल्ली कहता है कि गुल्ली तुम ये कर सकते हो और गुल्ली चैलेंज के लिए तयार हो जाता है बहुत अच्छे गुल्ली बस चलते रहो ऐसे ही लेकिन तभी इविल नन मिस्टर मीट और उनके दोनों मौन्स्टर फ्रीज हो जाते है और अरे यहाँ पर तो Rod और बाबा आ चुके हैं गुली बाबा और Rod को देखकर एकदम से खुश हो जाता है Rod कहता है तुम वहीं पर खड़े रहना गुली कहीं तुम नीचे ना गर जाओ गुली कहता है मैं आ सकता हूँ Rod बाबा कहते तुम लोग ठीक तो होना गुली बुली शौन और टिंकू शौन कहता है बिलकुल सही टाइम पर आए हैं आप बाबा मैं तो बस बाल बाल बचा हूँ बाबा लेकिन इधर वो लावा मॉन्स्टर्ज फ्रीज नहीं हुए थे और अब ये लावा मॉन्स्टर्ज बहुत गुस्से में आ चुके हैं और बाबा और रॉट उन दोनों लावा मॉन्स्टर्ज को ठाकर दूर फेक देते हैं और गुली बुली शौन टिंकू और वो गाउँ वाले बाबा और रॉट की तरफ आ जाते हैं बाबा कहते हैं रॉड लगता है इन सब का बर्फ तूटने वाला है तुम दोनों यहां पर कैसे आ गये तुम दोनों मेरे बॉटल से बाहर कैसे निकले बाबा कहते है तुम्हें क्या लगा कि तुम अपने छोटे मोटे जादू से हमें हमेशा के लिए कैद कर सकती हो रॉड कहता है इतना भी कमजोर नहीं है आम इविलन तुम सुनो मॉंस्टर जाओ इनको मसा चखा कर आओ खीक है इविलन मैं भी जाता हूँ इविलन और वो दोनों मॉंस्टर अब साथ में आ जाते हैं रॉड कहता है ये दोनों मॉंस्टर जितने ताकतवर कैसे हो गए बाबा बाबा कहते है कुछ भी हो जाए रॉड हमें इने हराना ही होगा ये दोनों मॉंस्टर अब बिहोश हो चुके हैं और बाबा और रोड उन दोनों को उठा कर लावा के अंदर फेक देते हैं और इविलन और मिश्टर मीट ये देख कर बहुत गुस्से में आ जाते हैं तुम लोगों को छोड़ेंगे नहीं हम बाबा और रोड रोड कहता है छोड़ेंगे तो हम नहीं तुमें इविलन मिश्टर मीट कहता है तुम दोनों को तो मैं अकेले ही खतम कर सकता हूँ अच्छा चलो आजाओ फिर और इविलन और मिश्टर मीट बाबा और रोड की तरफ आगे बढ़ने लगते हैं लेकिन तभी रोड उन दोनों को फ्रीज कर देता है और अरे बाबा तो अपने कॉस्मिक मोड में चले गए और बाबा अपनी धंडर की पावर से मिश्टर मीट और इविलन को प्लास्ट कर देते हैं और अब आखिरकार ये सभी लोग सेफ हैं इंकू कहता है बाबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमें बचाने का आप ना होते तो नजाने हमारा क्या होता शौन कहता है और तुमने भी तो कमाल कर दिया रोड रोड कहता है धन्यवाद शौन चलो वापस घर चलते हैं तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को अभी एक लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल को भी दबा दें ताकि जैसे ही मैं ऐसी और वीडियो अपलोड करूँ तो आप उसको सबसे पहले देख सकें